मैं डॉक्टर आर पी सिंह आपका अपने YouTube channel doctor Raghav Ayurveda Shakti में स्वागत करता हूँ।
अमेरिकन कृषि विभाग के अनुसार 100 ग्राम आम में 13.66 ग्राम चीनी होती है, जिनमें से 6.97 ग्राम सुक्रोज, 2.01 ग्राम ग्लूकोज या डेक्सट्रोज और 4.68 ग्राम फ्रक्टोज या फल चीनी होता है। कोई भी व्यक्ति आम के मीठे स्वाद का आनंद ले सकता है। वास्तव में आम में सिर्फ शुगर ही नहीं होता, बल्कि यह शरीर के दैनिक आहार फाइबर की ज़रूरतों का 40 प्रतिशत प्रदान कर सकता है। आम में vitamin A, vitamin C, vitamin E, copper, folate, vitamin B nine और पोटेशियम भी होता है। यह फल एस्कॉर्बिक एसिड, कैरोटीनाइड और फेलोनिक यौगिकों जैसे आहार एंटीऑक्सीडेंट्स का एक बड़ा स्रोत है। चूँकि आम में 90 फीसदी शुगर होता है, इसलिए यह डायबिटीज़ वाले किसी भी व्यक्ति में उनके ब्लड शुगर के स्तर को प्रभावित कर सकता है। लेकिन इस फल में फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट्स भी होता है, जो ब्लड शुगर के स्तर पर पड़ने वाले प्रभाव की दर को कम करने में मदद करता है। इसके अलावा अन्य खाद्य पदार्थों जैसे हंग कर्ड के साथ आम का सेवन करने से यह ब्लड शुगर के बढ़ने की दर को कम करने में मदद करता है। इसलिए आम खाने के बाद ब्लड शुगर में वृद्धि हो सकती है, लेकिन इसके दुष्प्रभाव को आसानी से रोका जा सकता है। एक आम में ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो प्रतिरक्षा प्रणाली, पाचन तंत्र, आँखों के स्वास्थ्य, त्वचा को साफ करना और कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रित करने में मदद कर सकता है। आम के बारे में एक और सकारात्मक बात यह है कि यह पोटेशियम का एक अच्छा स्रोत है। 100 ग्राम आम में लगभग एक सौ अड़सठ मिलीग्राम पोटेशियम होता है और पोटेशियम शरीर में इलेक्ट्रोलाइट संतुलन बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण खनिज माना जाता है। जो लोग डायबिटीज़ से ग्रस्त हैं उनमें अक्सर हाई ब्लड प्रेशर की समस्या होती है। शोध से पता चलता है कि हाई ब्लड प्रेशर वाले लोगों में पोटेशियम ब्लड प्रेशर को कम कर सकता है। वास्तव में आम की बहुत छोटी खुराक भी डायबिटीज़ से ग्रस्त लोगों के लिए लाभदायक होती है। शोधकर्ताओं के अनुसार हाई ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़ जैसे लंबे समय तक प्रभावित करने वाले बीमारियों से ग्रसित लोगों को अपनी डाइट में इसकी मात्रा लेने से पहले चिकित्सक की परामर्श जरूर लेनी चाहिए। आम एक नियमित रूप से सेवन करने से आप अपने कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रण में रख सकते हैं। आम में उच्च मात्रा में मौजूद विटामिन सी, पैक्टिन और फाइबर कोलेस्ट्रॉल विशेष रूप से खराब एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करने में सहायक है। इसके अलावा यह रक्त में ट्राइग्लिसराइड को कम करने के लिए भी मदद करता है। यही नहीं, अच्छा L H D L cholesterol को बढ़ाने में भी मदद करता है। इसके अतिरिक्त आम पोटेशियम का एक समृद्ध स्रोत है जो तंत्रिका तंत्र में रक्त के प्रवाह को बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इससे हृदय की गति और रक्तचाप नियंत्रण में रहता है और दिल के दौरे का स्ट्रोक्स भी का खतरा भी कम हो जाता है। भारत के कई क्षेत्रों में आज भी लू एवं अनेक उससे संबंधित लक्षणों को जड़ से मिटाने के लिए लोग आम का पन्ना के रसीले एवं खट्टे मीठे स्वाद का आनंद लेते हैं। हीट स्ट्रोक होने का खतरा कम करने के लिए यह अनिवार्य है कि आपके शरीर में तरल पदार्थ का स्तर उच्च हो। आप पोटेशियम का एक समृद्ध स्रोत लेते हो जो शरीर में सोडियम के स्वस्थ स्तर को बनाए रखने में सहायक है। शरीर में स्वस्थ सोडियम का स्तर शरीर के तरल पदार्थ के स्तर को नियंत्रित करता है और हीट स्ट्रोक से बचाता है। गर्मी के दिनों के दौरान आप पके हुए एवं कच्चे आम दोनों का ही सेवन कर सकते हैं। इससे आपके शरीर को ठंडक मिलेगी और वह पुनः हाइड्रेटेड भी हो जाएगा। यदि आप पके हुए आम का सेवन कर रहे हैं तो इसके शीतलन प्रभाव को बढ़ाने के लिए खाने से पहले एक घंटे के लिए, एक घंटे के लिए आप आम को पानी में भिगो कर छोड़ दें। तापघात को मात देने में कच्चे आम का रस अधिक प्रभावशाली होता है। इसे तैयार करने के लिए दो कच्चे आम को दो कप पानी में तब तक उबाल लें जब तक वे नरम न हो जाए। ठंडा होने पर आम के गूदे को बाहर निकाल लें और उसके एक गिलास ठंडा पानी मिलाएं। आप इसमें स्वाद के लिए सेंधा नमक और चीनी भी मिला सकते हैं। इसे रोज़ाना दिन में एक से दो बार ज़रूर पिएं। आम हमारी आँखों के लिए भी एक उत्तम आहार के रूप में है। आम में उच्च मात्रा में मौजूद विटामिन ए नेत्र स्वास्थ्य के लिए एक महत्वपूर्ण पोषक तत्व है। विटामिन ए अच्छी दृष्टि को बढ़ाता है और रतौंधी, मोतियाबिंद, धब्बेदार अंतःपतन, शुष्क आंखें, मुलायम कार्निया और सामान्य नेत्र असुविधा जैसे विभिन्न आंख से संबंधित विकारों से आंखों की रक्षा करता है। इसके अलावा आम में बीटा कैरोटीन, अल्फा कैरोटीन और बीटा कैरियोटोसाइथीन जैसे फ्लेवोनोइड्स भी अच्छी मात्रा में निहित हैं, जो अच्छा दृष्टि के लिए आवश्यक हैं। तो रोज़ाना स्वादिष्ट आम खाएं और दृष्टि में सुधार लाएं। सिर्फ एक कप कटे हुए आम का सेवन करने से आपके शरीर की विटामिन ए की दैनिक आवश्यकता 25% तक पूरी हो जाती है। आम में मौजूद उच्च फाइबर सामग्री पाचन और मल त्याग प्रक्रिया को उत्तेजित एवं नियमित करने में एक अत्यंत सहायक है। 2013 में गैस्ट्रोएंटरोलॉजी में प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार यह क्रोहन रोग जैसे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल विकारों को रोकने में मददगार साबित हो सकता है। इसके अलावा यह फल कब्ज और पेट के अल्सर से राहत प्रदान करने में भी सक्षम है। आम में ऐसे एंजाइम उपस्थित होते हैं जो कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन के पाचन को बढ़ावा देते हैं, जिससे भोजन को ऊर्जा में बदलने में सहायता मिलती है। नियमित आधार पर दोनों ही कच्चे एवं पके हुए आम खाने से पाचन शक्ति में सुधार आता है और विभिन्न प्रकार की गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल विकारों का खतरा कम हो जाता है। दिमाग के विकास और स्मरण शक्ति को बढ़ावा देने के लिए ना जाने लोग कितने सामग्रियों का उपयोग करते हैं, परंतु क्या आप इस बात से परिचित हैं कि स्मरण शक्ति को बढ़ाने का एक बहुत ही सरल और स्वादिष्ट उपाय है? जी हाँ, आप आराम से घर बैठे आम के मीठे रस का स्वाद लेते हुए अपनी स्मरण शक्ति को बढ़ा सकते हैं और एकाग्रता के स्तर में सुधार ला सकते हैं।
आम में उपस्थित ग्लूटामीन एसिड स्मृति को बढ़ावा देने और मानसिक सतर्कता को बढ़ावा देने के लिए जाना जाता है। इसके अलावा आम विटामिन बी सिक्स से भी भरपूर होता है, जो मस्तिष्क की कार्यशीलता को बढ़ा बनाए रखता है और इसमें सुधार के लिए एक महत्वपूर्ण तत्व है। अतः यदि आपको पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित करने में मुश्किलों का सामना करना पड़ता है या फिर आप अपनी कमज़ोर याददाश्त से परेशान हैं तो अपने आहार योजना में आम को शामिल अवश्य करें। आम के स्वास्थ्य लाभों में से एक है कैंसर से लड़ने की उसकी क्षमता। इसकी यह क्षमता उसमें मौजूद उत्तम रोधी कैंसर गुण, उच्च फाइबर, विटामिन सी, कई फिनोल और एंजाइमों से आती है। कई अध्ययनों से पता चला है कि आम में उपस्थित एंटी कैंसर और एंटीऑक्सीडेंट्स यौगिक पेट, स्तन, फेफड़े, त्वचा, ल्यूकेमिया और प्रोस्टेट कैंसर के खिलाफ रक्षा प्रदान कर सकते हैं। आम में कैंसर रोधी यौगिक प्रभावी ढंग से बिना स्वास्थ्य एवं सामान्य कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाए कैंसर की कोशिकाओं की शरीर से निकासी में मदद करते हैं। द डेना फाइबर कैंसर संस्थान बोस्टन में आधारित एक अध्ययन में कैंसर रोगियों को अपने दैनिक आहार में आम का एक दो गिलास जूस शामिल करने की सलाह दी गई है। आम में समाविष्ट विटामिन सी और ए की उच्च एवं अच्छी मात्रा आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को स्वस्थ और मजबूत रखने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसमें निहित विटामिन ए भी इम्यून सिस्टम की कार्यशीलता को उत्तेजित करने के लिए आवश्यक है। यह त्वचा और मेम्ब्रेन के स्वास्थ्य को बनाए रखता है, जिससे विभिन्न हानिकारक बैक्टीरिया और कवक के प्रवेश के खतरे को कम किया जा सकता है। विटामिन सी त्वचा को स्वस्थ रखती है और संक्रमण कणों के प्रवेश पर प्रबंध लगा देती है। यह सफ़ेद रक्त कोशिकाओं के उत्पादन को भी बढ़ावा देती है, जिससे हमारी प्रतिरक्षा और भी मजबूत बन जाती है। इसके अलावा आम 25 विभिन्न प्रकार के कैरोटेनॉइड्स से भरपूर है, जो प्रतिरक्षा प्रणाली के स्वास्थ्य पर सकारात्मक प्रभाव डालती हैं। एक मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली आसानी से सर्दी, फ्लू और संक्रमण से लड़कर आपके शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करती है। आम फलों का राजा तो है ही, परंतु क्या आप जानते हैं कि आम एक उत्तम कामोद्दीपक फल भी है। इसलिए आम को कई लोग प्यार का फल कहकर भी संबोधित करते हैं। आम विटामिन ई का एक समृद्ध स्रोत है, जो सेक्स हार्मोन्स को विनियमित करने और कामेच्छा को बढ़ावा देने में मददगार है। इसके अलावा आम में मैग्नीशियम और पोटेशियम भी उच्च मात्रा में निहित है, जो सेक्स हार्मोन्स के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए आवश्यक तत्वों में से एक है। आम पुरुषों में हिस्टामिन उत्पादन को बढ़ावा देता है, जो संभोग सुख तक पहुँचने के लिए आवश्यक है। यदि आप कम कामेच्छा स्तर से परेशान हैं या फिर आप अपने घर में प्यार के नए फूल खिलाना चाहते हैं तो इस फल, इस प्यार के फल का सेवन अवश्य करें।
वैसे तो आम के सेवन के स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव बहुत ही दुर्लभ है, परंतु यदि आप इसका सेवन अधिक मात्रा में करेंगे तो आपको इसके कुछ नुकसानों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि यह प्राकृतिक चीनी का एक समृद्ध स्रोत है। इसके अधिक सेवन से रक्त शर्करा स्तर में बढ़ोतरी हो सकती है, इसलिए मधुमेह के रोगियों को ज़्यादा आम खाने की सलाह नहीं दी जाती। हालांकि यह भी सच नहीं है कि मधुमेह रोगी को मीठे फलों से बचना चाहिए, क्योंकि वे मधुमेह पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकते हैं। कुछ फलों में अन्य की तुलना में अधिक चीनी होती है, पर यह कार्बोहाइड्रेट्स की कुल राशि है जो किसी के रक्त शर्करा के स्तर को प्रभावित करती हैं, न कि कार्बोहाइड्रेट का स्रोत। फिर चाहे स्रोत स्टार्च या चीनी हो, यह कहा जाता है कि मधुमेह के रोगी तिरासी ग्राम तक इस फल का सेवन कर सकते हैं। इसमें फाइबर भी अच्छी मात्रा में निहित है, जिसके अत्यधिक सेवन से आपको दस्त की शिकायत हो सकती है। यह भी संभव है कि आपको आम से एलर्जी हो। इसमें बहुत अधिक कैलोरीज होती हो, जो आपके शरीर के लिए बिल्कुल ही हानिकारक नहीं है, परंतु इससे आपके वजन में बढ़ोतरी हो सकती है। बहुत अधिक आम खाना शरीर की गर्मी को बढ़ा सकता है, इसलिए एक दिन में एक से अधिक आम न खाएं। परंतु यदि आप इसका सेवन उचित मात्रा में करें तो आप इसके दुष्प्रभावों से बच सकते हैं। धन्यवाद।